हेलो नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों ऑफकोर्स कुछ ही घंटों बाद इंग्लैंड वर्सेस पाकिस्तान का मैच होने वाला है। दोनों टीमें बाहर हो चुके हैं, लेकिन दोनों टीमें ज़रूर एंड अच्छा करना चाहेगी। तो मैं आपको इस ऑफकोर्स इस वीडियो में 10 dream11 की विनिंग टीम दिखाने वाला हूँ, इंग्लैंड वर्सेस पाकिस्तान के, मतलब E N G versus P A K के बीच के मैच की। तो जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया था, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो ऑफकोर्स नीचे क्रिएट टीम का ऑप्शन रहता है, वहाँ पे भी क्लिक कर सकते हैं और my team पर जाके भी क्लिक कर सकते हैं और वहाँ पे जाके मल्टीपल टीम बनाना थोड़ा आसान भी हो जाता है। तो मैं हमेशा वही प्रेफर करता हूँ। साथ ही साथ देख सकते हैं मैं ऑलरेडी 10 टीम्स यहाँ पे जाके बना चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं सभी टीमों को आपको प्रीव्यू करके दिखाऊंगा, किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना, कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन ऑफकोर्स इससे पहले कि आप वीडियो में खो जाए, आपसे रिक्वेस्ट जरूर करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले। साथ ही साथ दोस्तों इससे पहले कि आप मतलब भूल जाए, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, my team पर क्लिक करते हैं और पहली टीम से शुरुआत करते हैं प्रीव्यू करने की। तो ऑफकोर्स पहली टीम से शुरुआत करें तो यहाँ पर मोहम्मद रिजवान हर टीम में मेरे ख्याल से रखना जरूरी है। बेन स्टोक्स को भी हर टीम में रखना जरूरी है। जो रूट, बाबर आजम, डेविड मलान, फखर जमान, शफीक, इस तरह से मेरे पास काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग लाइनअप होने वाली है, जो कि अगर अच्छी चल जाए तो ये टीम आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। क्रिस वोक्स अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, अच्छी गेंदबाजी भी कर लेते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर इनको भी रखना ज़रूरी है। उसके बाद आदिल रशीद, डेविड विली और शाहीन आफरीदी, इस तीनों को यहाँ पर एज ए गेंदबाज में टीम में रखूँगा। तो देख सकते हैं काफ़ी काफ़ी मजबूत टीम लग रही है। हालांकि काफ़ी ज़्यादा बैट्समैन हमने ले लिए, लेकिन हो सकता है यही आपको आज ग्रैंड लीग जिता दे। तो काफ़ी मजबूत टीम है, तो ऑफकोर्स इस टीम का कैप्टन भी मजबूत होना चाहिए। तो बेन स्टोक्स पिछले मैच में शतक कर रहा हूँ, पिछले कुछ मैचेस से इंग्लैंड के लिए काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। फ़खर जमान पाकिस्तान के लिए पिछले मैच में उन्होंने काफ़ी ज़बरदस्त डकवर्थ लुईस के हिसाब से जीत में इनका ही सबसे बड़ा रोल रहा है। तो यहाँ पे इनको क्या वाइस कैप्टन, लेकिन अगर आप चाहे तो फ़खर जमान को कैप्टन और वाइस कैप्टन बेन स्टोक्स को भी बना सकते हैं। लेकिन काफ़ी बढ़िया है टीम, काफ़ी मुश्किल फैसला है कैप्टन और वाइस कैप्टन का, तो आप देख लीजिए। मुझे लगता है इस तरह से रखेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, और अगर आप उल्टा करना चाहें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। ऑफकोर्स इतनी अच्छी टीम है तो ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम मुझे नज़र नहीं आ रहा है। फिर भी आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। इस टीम के क्लोज करते हैं, दूसरी टीम हमें देख लेनी है।
दूसरी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर फिर से मोहम्मद रिजवान तो रहने ही वाले हैं, लेकिन उसके बाद Ben Stokes, Babar Azam, David Malan, Fakhar Zaman और शफीक को मैं इस टीम में रखूंगा। दोस्तों ये पांच बल्लेबाज भी अच्छे खासे हैं, ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं। और क्रिस वोक्स आपके पास रहेंगे एज अ ऑलराउंडर, ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है ऑलराउंडर में, और भी है लेकिन अभी फ़िलहाल हम इनके ही साथ जाएंगे। लेकिन एक बल्लेबाज करने की वजह से मेरे पास Adil Rashid, David Willey, Shaheen Afridi और एम वासिम, इस तरह से चार गेंदबाज हो चुके हैं। पिछले कई मैचेस से वासिम ने अच्छी गेंदबाजी की है, तो इनको भी ज़्यादा टीमों से दूर नहीं रख सकते, तो मैंने इसीलिए यहाँ पर इनको शामिल कर लिया। और काफ़ी अलग टीम बनी, अच्छी बनी है। रिजवान को मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया है और साथ ही साथ इस टीम का वाइस कैप्टन अगर देखें तो बेन स्टोक्स को बना रहे जा रहा हूँ। दोनों काफ़ी मजबूत प्लेयर है और काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस करते हैं, तो इसीलिए इन दोनों को साथ में कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी मज़ा आएगा, काफ़ी बढ़िया रहेगा। इससे अलग अगर बात करें तो आप फिर से भी उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं। बेन स्टोक्स को कैप्टन और रिजवान को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। और अगर इस टीम में नहीं भी करते तो आप अगर दस से ज़्यादा टीमें बनाते तो वहाँ पे वैसा कर लीजिएगा। एक आध टीम में मतलब स्टोक्स को कैप्टन और रिजवान को वाइस कैप्टन बना लीजिएगा, फ़ायदा हो सकता है। काफ़ी बढ़िया टीम है, ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आप लगता है कि किसी लीग के लिए अच्छी नहीं तो आप ना भी यूज़ करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं। इस टीम को क्लोज करते हैं, तीसरी टीम हमें देख लेनी है। तीसरी टीम में मैं आखिरकार बेरिस्टो को साथ में ले ही रहा हूँ, क्योंकि ज़रूर परफॉर्मेंस किसी भी इंग्लैंड के प्लेयर का अच्छा ना रहा हो, लेकिन अगर हिस्ट्री देखी जाए तो बैरिस्टो काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, तो इसीलिए इनको भी दूर रखना ज़रूरी, मतलब हर टीम से दूर रखना अच्छा नहीं रहेगा। जो रूट भी अच्छे प्लेयर है, बाबर आजम, डेविड मलान, फ़खर जमान, इस तरह से बैटिंग ऑर्डर काफ़ी ज़बरदस्त और मजबूत है मेरे पास, ज़बरदस्त रहेगी। उसके बाद अगर देखेंगे तो मैंने एक और बड़ा चेंज यहाँ पर किया, क्रिस वोक्स, मोइन अली और आई अहमद, इन सबको मैंने वापस इस टीम में तीनों को शामिल कर लिया है। अभी तक एक ही की ऑलराउंडर ले रहा था, अभी इन सबको लूँगा ऑफकोर्स, लेकिन कहीं पे अगर हम ज़्यादा प्लेयर करते हैं तो कहीं ना कहीं कम भी होने वाले, तो गेंदबाजी में मेरे पास एक ही ऑप्शन रहा है, वो है शाहीन अफरीदी का। किसी और को मैं इस टीम में नहीं लूँगा, अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके बाद डेविड मलान को कैप्टन और बाबर आजम को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। दोनों काफ़ी बढ़िया बाल पारी बिल्ड करते हैं, काफ़ी बढ़िया खेलते हैं, तो इसीलिए इन दोनों पर भी दारोमदार रहेगा आज अपनी अपनी टीमों का को जिताने का, तो इसीलिए इन दोनों पर मैं एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन भरोसा करने जा रहा हूँ। अगर आप उल्टा भी करना चाहें तो कर सकते हैं, बाबर आजम को कैप्टन और मलान को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन फिलहाल इस टीम में इसी तरह से रखूंगा। अगर आप चाहें तो दस से दस के बाद अगर टीमें लगाते हैं तो उल्टा कर दीजिएगा। ऑफकोर्स ये टीम भी काफ़ी बढ़िया है, तो ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए दोस्तों ये भी टीम अच्छी खासी हो चुकी है, इसे भी क्लोज करते हैं। चौथी टीम हमें देख लेनी है।
चौथी टीम में मैं फिर से रिजवान के साथ ही जाऊंगा क्योंकि मुझे लगता है कि मैं और भी अलग टीम बना सकता हूं। तो यहाँ पर बेन स्टोक्स है, बाबर आजम है, डेविड मलान, फ़खर जमान, चारों की चारों बेस्ट बल्लेबाज रहेंगे। और इसके बाद मेरे पास क्रिस वोक्स और आया अहमद दोनों भी रहेंगे। और गेंदबाजी में Adil Rashid, David Willey, Shaheen Afridi, Haris Rauf, मतलब दोनों की तरफ से मजबूत बैटिंग लाइनअप है, मजबूत गेंदबाजी है, काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर्स और कीपर भी है। तो काफ़ी अलग टीम है लेकिन काफ़ी बढ़िया टीम है, काफ़ी फ़ायदेमंद टीम है। इस टीम का कैप्टन ऑफकोर्स मैं फ़खर जमान को बनाना चाहूँगा, क्रिस वोक्स को वाइस कैप्टन बनाऊंगा क्योंकि एक अच्छा खासा बैट्समैन है, ज़बरदस्त पारी खेल के आया है लास्ट मैच में, तो एक पिछले मैच में फिफ्टी भी लगा चुका है, विकेटें भी ले सकता है। तो यहाँ पर दोनों को आप इस तरह से कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बना सकते हैं। अगर उल्टा करना चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, लेकिन इसी तरह से रखना ज़्यादा बेटर रहेगा। अब बात करते हैं तो मैं इस टीम को भी ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी मुझे यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा है। फिर भी अगर आपको लगता है तो आप सोच समझ के यूज़ कीजिएगा। चलो इस टीम को भी क्लोज करते हैं। पांचवी टीम हमें देख लेनी है। पांचवी टीम में मैं अब बटलर को भी लूंगा। जी हाँ दोस्तों, प्लेयर काफ़ी बंदा काफ़ी सोना खरा खरा सोना है, लेकिन हालांकि अभी फॉर्म फॉर्म में नहीं है, लेकिन हो सकता है आज अच्छी आ, मतलब अपनी टीम के लिए आखिरी अच्छा करने के लिए बंदा खेल जाए। इसीलिए यहाँ पर कहीं ना कहीं कुछ टीमों में कुछ बन मतलब कुछ प्लेयरों को लेना ज़रूरी है, तो इसीलिए यहाँ पर मैंने बटलर को भी ले लिया है। और उसके साथ साथ रिजवान तो है ही हमारे पास। उसके बाद अगर बात करें तो बेन स्टोक्स है, बाबर आजम है, शकील को आप लेऊंगा मैं, और डेविड मलान और फ़खर जमान। मतलब शकील भी इतना बुरा नहीं है, प्लेयर अच्छा है, इस सीरीज में अभी तक अच्छा कर चुका है, तो ज़रूर ले सकते हैं आप। उसके बाद क्रिस वोक्स है और आया अहमद है, दो ऑलराउंडर है और गेंदबाजी में भी दो ऑप्शन है आपके पास, आदिल रशीद है और शाहीन अफरीदी है, दो, दोनों के दोनों बेस्ट है, आप ज़रूर दोनों के साथ जा सकते हैं और दोनों ऑलराउंडर भी अच्छे खासे हैं। कुल मिला के टीम बढ़िया बनी है, आप ज़रूर देख सकते हैं। बाबर आजम को कैप्टन और शाहीन अफरीदी को वाइस कैप्टन करने जा रहा हूँ क्योंकि एक अच्छा खासा गेंदबाज है तो एक अच्छा खासा बल्लेबाज है, दोनों बेस्ट है अपने अपनी जगह पे, तो दोनों को साथ में कैप्टन और वाइस कैप्टन लगाने का मज़ा ही कुछ और रहेगा दोस्तों, तो इसीलिए मैंने ऐसा किया है। काफ़ी अलग टीम है, आप चाहे तो इसे ग्रैंड लीग और बड़ी लीग के लिए तो ज़रूर यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है या नहीं करना है मैं आप पर छोड़ता हूँ, मैं डिसीजन नहीं ले पा रहा हूँ, तो आप ज़रूर सोच समझ के यूज़ कीजिएगा इस टीम को। इस टीम को क्लोज करते हैं। छठी टीम हमें देख लेनी है। छठी टीम की बात करूँ तो बटलर, बेरिस्ट्रो, रिजवान तीनों को साथ में लूंगा दोस्तों, क्योंकि हो सकता है आज तीनों भी बढ़िया परफॉर्मेंस करें। तो मैं आपको हर एक वो ऑप्शन देना चाहता हूँ जिससे आप ग्रैंड आपकी ग्रैंड लीग जीतने के चांसेस बढ़ जाए। तो इसीलिए यहाँ पर देख सकते हैं बटलर भी है, बेरिस्ट्रो भी है और रिजवान भी है। उसके बाद बेन स्टोक्स भी है, बाबर आजम है, डेविड मलान भी है, फ़खर जमान भी है। मतलब मैंने यहाँ पर कोई भी मैं टीम के साथ कम ये नहीं किया, मतलब मतलब कोई भी ऐसा प्लेयर नहीं छूटा है जो कि बड़ा प्लेयर है और अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है। क्रिस वोक्स भी है मेरे पास, मोइन अली को इस टीम में ट्राई करूंगा मैं, क्योंकि मुझे लगता है मोइन अली भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो इसीलिए मैंने मोइन अली को यहाँ पर ले लिया। उसके बाद शाहीन आफरीदी और वासिम दोनों मेरे पास अच्छे खासे गेंदबाज रहने वाले हैं दोस्तों, ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं। सबसे बढ़िया बात यह है दोस्तों कि मैं यहाँ पर वासिम को कैप्टन बनाने जा रहा हूँ और बैरिस्टर को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। आपको मैं ज़रूर कहूँगा कि ये रिस्क ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर हम हम अगर देखेंगे तो ज़्यादा लोगों का ध्यान किधर किधर रहेगा, बाबर आजम पे रहेगा, बेन स्टोक्स पे रहेगा, फ़खर जमान पे रहेगा, रिजवान पे रहेगा, डेविड मलान पे रहेगा, इन सब पे तो ज़रूर रहेगा। लेकिन अगर हम अगर इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन कर देते हैं, वासिम और बैरिस्टो, तो सबसे ज़्यादा अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस कर जाते हैं तो आपको सबसे ज़्यादा फायदा होगा और हो सकता है आप इसी वजह से ग्रैंड लीग भी जीत जाए। तो इसीलिए मैंने थोड़ा अलग हटके जोड़ी लगाई है। अगर आप ना भी लगाना चाहे तो कोई मतलब ज़रूरी नहीं है, लेकिन मुझे लगता है लगाएंगे तो फ़ायदा हो सकता है, आप ज़रूर लगाइएगा, ऐसी मेरी मतलब रिक्वेस्ट है। तो अगर देखें तो टीम अच्छी है, ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए यूज़ ना ही करें तो बेटर रहेगा। थोड़ी अलग है, हटके है, फिर भी अगर आपको लगता है कि, कि लग कर सकते हैं तो आप ज़रूर कर, कर लीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। इस टीम को क्लोज करते हैं। छठी टीम हो चुकी है, सातवीं टीम हमें देख लेनी है। सातवीं टीम में मैंने फिर से रिजवान को अकेले को ले लिया है, Ben Stokes, David Malan, Fakhar Zaman, Shafiq को इस बार लूंगा, बाबर आजम को मुझे ड्रॉप करना पड़ा है। दोस्तों आप हर टीम में सेम अगर ऑप्शन रखेंगे और एक भी टीम पिट जाती है तो सभी टीमें आपकी पिटने के चांसेस रहते हैं, तो इसीलिए कुछ ना कुछ रिस्की चेंजेस भी हमें करने होते हैं। तो वही ये टीम है, यहाँ पर मैंने रिस्की चेंज बाबर आजम को ड्रॉप कर दिया है, शफीक को ले लिया, आदिल रशीद है, क्रिस डेविड विली है, शाहीन अफरीदी है, तीनों है, और उसके बाद भी मेरे पास हैरिस रऊफ और वा एम वासिम, इस तरह से पांच गेंदबाजों को इस टीम में ले रहा हूँ। हो सकता है कि आज गेंदबाजी भी अच्छी चल जाए, गेंदबाजी अच्छी चल जाती है, ये अगर पांचों बंदे दो दो तीन तीन विकेट ले लेते तो आज आपको ग्रैंड लीग जीतने से फिर से कोई नहीं रोक सकता। क्रिस वोक्स को कैप्टन और वासिम को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। दोनों बंदे काफ़ी बढ़िया है, दोनों के साथ जा सकते हैं। उल्टा करना चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, वासिम को कैप्टन, वोक्स को वाइस कैप्टन। लेकिन वोक्स का परफॉर्मेंस भी बढ़िया है और वासिम का भी बढ़िया है, तो मुझे लगता है वोक्स थोड़े ज़्यादा बेटर रहेंगे। फिर भी अगर आप कुछ सोच समझ के करना चाहें तो कर सकते हैं। इस टीम को भी मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा। जी हाँ दोस्तों, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा, ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा ये टीम। आ, कुल मिला के अच्छी टीम है, इसे क्लोज कर लेते हैं। आठवीं टीम हमें देख लेनी है।
आठवीं टीम की बात करूँ तो रिजवान फिर से मेरे पास है, इसके बाद मेरे पास बेन स्टोक्स है, जो रूट है, बाबर आजम है, डेविड मलान है, फ़खर जमान है। क्योंकि बाबर आजम को भी मैं ज़्यादा जगह पे ड्रॉप नहीं करना चाहता, सिर्फ कुछ जगह पे ड्रॉप करूंगा ताकि अगर सच में अच्छा परफॉर्म ना हो उनसे तो हमें एक आध टीम को तो कम से कम फ़ायदा हो ही जाए। इसके बाद मेरे पास क्रिस वोक्स और आई अहमद फिर से दोनों हैं। अगर बात करें गेंदबाजी की तो देखेंगे तो मेरे पास आदिल रशीद है, हसन अली और शाहीन अफरीदी, इस तरह से तीन अलग गेंदबाज है। तो यहाँ पर ये भी अच्छे गेंदबाज है, ऐसा नहीं कि ये अभी तक अच्छा नहीं कर पाए, इन्होंने भी अभी तक अच्छा किया है, तो आप ज़रूर इनके भी साथ जा सकते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर जो रूट को इसलिए कैप्टन बना रहा हूँ, हम सबको पता है इस तरह के बल्लेबाज है, अभी उनकी पूरी टीम ही फॉर्म में नहीं, तो इसीलिए थोड़ा सबके भारी रहता है टाइमिंग, तो हो सकता है आज ये निखर के आ जाए और ये अच्छा परफॉर्मेंस करे, तो ज़्यादा लोग इन पर भी भरोसा नहीं करेंगे, तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है अगर ये अच्छा कर जाते हैं। साथ ही साथ रिजवान को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, वो ये बंदा तो काफ़ी बढ़िया ही है। ऑफकोर्स टीम अच्छी है, ग्रैंड लीग के लिए या बड़ी लीग के लिए तो ज़रूर यूज़ करनी है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करें या ना करें आप पर छोड़ता हूँ। वैसे तो मुझे कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा है, फिर भी आप सोच समझ के यूज़ करें तो बेटर रहेगा। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और नौवीं टीम हमें देख लेनी है। अब नौवीं टीम की बात करूँ तो यहाँ पर मैंने देखी है फिर से रिजवान को लिया है, बेन स्टोक्स, बाबर आजम, मलान और फ़खर जमान, बेस्ट चार बैट्समैन यहाँ पर मैंने वापस ले लिए हैं। उसके बाद मेरे पास इस बार तीन ऑलराउंडर है, आई अहमद, मोइन अली, क्रिस वोक्स। तो, तो यहाँ पर आ, मैंने इस तरह से भी अभी तक मतलब शायद एक बार किया है, फिर से एक बार करने जा रहा हूँ। आदिल रशीद, शाहीन अफरीदी और वासिम, इस तरह से तीन गेंदबाज भी मेरे पास रहने वाले। और सबसे बड़ी बात है इस जो टीम की कि मैंने शाहीन अफरीदी को कैप्टन और आदिल रशीद को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों अपनी अपनी टीमों के लिए काफ़ी विकेटें ले रहे और अगर अच्छा परफॉर्मेंस आज भी जारी रखते हैं तो आपको ग्रैंड लीग ज़रूर जिता सकते हैं, तो इसीलिए मैंने ऐसा किया है। सिर्फ इतना कहूँगा कि आप उल्टा करना चाहे तो उल्टा कर सकते हैं, आफरीदी को वाइस कैप्टन, आदिल रशीद को कैप्टन, लेकिन ये ज़्यादा बेटर रहेगा आफरीदी को कैप्टन और आदिल रशीद को वाइस कैप्टन। कुल मिला के अच्छी टीम है, ग्रैंड लीग और बड़ी लीग के लिए ज़रूर यूज करनी है और मुझे नहीं लगता कि स्मॉल लीग के लिए भी ख़राब है, यूज़ कर सकते हैं। अगर आप ना भी करना चाहें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए दोस्तों, काफ़ी बढ़िया टीम है, ये भी क्लोज करते हैं और दसवीं और आखिरी टीम हमें देख लेनी है। दसवीं और आखिरी टीम की बात करूं तो यहाँ पर मैंने बेरिस्ट्रो और मोहम्मद रिजवान दोनों को फिर से ले लिया है। उसके बाद बेन स्टोक्स है, बाबर आजम है, शकील को मैं ले फ़खर जमान, हैरी ब्रुक, मतलब सभी वो ऑप्शन ले ले रहा हूँ वापस जो कि अभी तक ज़्यादा टीमों में मैंने नहीं लिए थे। उसके बाद क्रिस वोक्स अकेले फिर से मेरे पास रहने वाले और गेंदबाजी में भी आप देख सकते हैं मेरे पास राशिद, आदिल रशीद है, हसन अली है और हैरिस रऊफ है।
मतलब तीन ऐसे गेंदबाज हैं जो आपको अच्छी खासी विकेटें लेके अच्छे खासा परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि हैरी ब्रुक को कैप्टन, हैरिस रऊफ को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। काफ़ी मतलब काफ़ी काफ़ी कम लोगों ने इन पर भरोसा किया होगा एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन, और सच में अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते तो ग्रैंड लीग जीतना बहुत ही आसान हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों हैरी ब्रुक को मैंने ज़्यादा जगहों पे लिया नहीं है, अगर आप चाहे तो ज़्यादा जगहों पे भी ले सकते हैं और शायद ही कोई इन पर भरोसा करेगा एज अ कैप्टन और vice captain, as a captain Harry Brook पे भी और हैरिस रऊफ पे भी, क्योंकि काफ़ी मार पड़ी हैरिस रऊफ को भी। तो इसीलिए यहाँ पर मुझे लगता है कि इन दोनों पर आप एक आध टीम मतलब आप ऐसी भी रखिए जो कि आपके पैसे जा, आप जाएंगे ऐसा सोच के लगा दीजिएगा। तो अगर फिर से सच में अच्छी पड़ जाती है तो आपको ऑफकोर्स ग्रैंड लीग जिताने वाली टीम साबित हो सकती है। सिर्फ इतना कहूँगा, उल्टा करना चाहे तो उल्टा कर सकते हैं या नहीं भी करना चाहे तो भी ना करें। और साथ ही साथ अगर इस टीम में नहीं भी करते और आपको करना चाहते तो ग्यारह से ज़्यादा, दस से ज़्यादा अगर टीमें लगाते तो वहाँ पे कर लीजिएगा उल्टा, लेकिन ये टीम ज़रूर लगाइएगा बड़ी लीग और ग्रैंड लीग के लिए। स्मॉल लीग के लिए रिस्क मत लीजिएगा, लेकिन बड़ी लीग और ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर लगाइएगा अगर लगाते हैं तो। तो काफ़ी बढ़िया टीम आई होप मैंने दी है, आप सबको पसंद ज़रूर आई होगी। और थोड़ी भी पसंद आई हो तो वीडियो भी लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि आपको ना दोस्तों नोटिफिकेशन मिलती जाए मेरे वीडियोज़ के और आपको हर टीम समय पर मिलती रहे। साथ ही साथ टेलीग्राम की लिंक ऑफकोर्स डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ पे जाके ज्वाइन कर सकते हैं ताकि अगर वहाँ पे कुछ चेंजेस रहते हैं तो आपको बता सकूँ किसे ड्रॉप किया गया, उसके जब किसको लिया गया, और साथ ही साथ कुछ और टीमों के स्क्रीनशॉट भी वहाँ पे शेयर कर सकता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू और गुड बाय।